शेफाली वर्मा की कप्तानी वाली भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने आईसीसी अंडर उन्नीस विश्व कप जीतकर इतिहास रच दिया। इस विश्व कप के फाइनल में भारतीय टीम ने इंग्लैंड को हरा दिया। इसी के साथ भारत ने महिला वर्ग में पहला विश्व कप अपने नाम किया है। करीब साढ़े पंद्रह साल पहले साउथ अफ्रीका के जोहानिसबर्ग में नए कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के नेतृत्व में भारत ने पहली बार आयोजित हुए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब जीतकर इतिहास रच दिया था। उसी देश में साढ़े पंद्रह साल बाद करीब एक सौ बीस किलोमीटर दूर एक और नई कप्तान शेफाली वर्मा के नेतृत्व में भारत की लड़कियों ने उस इतिहास को दोहरा दिया। पहली बार आयोजित हो रहे अंडर उन्नीस महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भारत ने इंग्लैंड को हराकर इतिहास रच दिया। पोचेफ्ट्रूम में रविवार उनतीस जनवरी को खेले गए फाइनल में भारत ने सात विकेट से दमदार जीत के साथ खिताब अपने नाम कर दिया। इसके साथ ही महिला क्रिकेट के इतिहास में भारत की झोली में पहला वर्ल्ड कप भी आ गया। मिताली राज और हरमनप्रीत कौर की कप्तानी में भारत की सीनियर महिला टीमों को तीन बार वर्ल्ड कप का फाइनल में हार का दर्द झेलना पड़ा था। इसमें आखिरी निराशा दो हज़ार बीस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में मिली थी। शेफाली वर्मा भी उस टीम का हिस्सा थी। ये उनका पहला ही वर्ल्ड कप था और तब उनकी उम्र सोलह साल भी पूरी नहीं थी। उस हार के करीब तीन साल बाद शेफाली ने न सिर्फ मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में मिली हार बल्कि अपनी सीनियरों के दर्द का हिसाब भी पूरा किया। दोस्तों, इस मैच में भारतीय कप्तान शेफाली ने टॉस जीता था और पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया था और अपने फैसले को सही साबित करते हुए इंग्लैंड की टीम को सत्रह ओवर में ही अड़सठ रनों पर ऑल आउट कर दिया। वही छोटे से लक्ष्य को भारतीय टीम ने चौदह ओवर में ही तीन विकेट के नुकसान पर बड़े आसानी से हासिल करके इतिहास रच दिया। अंग्रेजों को धूल चटाते हुए पहली बार वर्ल्ड कप का खिताब भारत के नाम कर दिया।